आज के इस एपिसोड में डिस्कस करने वाले हैं वेदांता स्टॉक के बारे में। इस स्टॉक के हमने क्वार्टरली नंबर्स देखे और नंबर्स अबव द एक्सपेक्टेशन रहा। हालांकि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे नंबर देखे तो काफ़ी वीक रहे, लेकिन ये वीकनेस ऑलरेडी एक्सपेक्टेड था, तो मुझे नहीं लगता है कि ज़्यादा यहाँ से डाउनसाइड दिखना चाहिए। ये चूँकि ऑलरेडी काफ़ी लंबे समय से अंडर परफॉर्म है, तो मुझे लगता है कि कंसोलिडेशन के बाद बड़े ट्रेंड की तैयारी दिख रही है। बहुत सारे न्यूज़ एटीन रुपीज़ फिफ्टी पैसे के डिविडेंड को लेकर के भी दिख रहा है, इसको भी देखेंगे कि क्या ये सही है या गलत है और आगे इसके ट्रेंड को डिस्कस करेंगे। इस समय देखें तो वेदांता का जो प्रॉफिट है वो 40% गिरा है और इसके साथ ही कंपनी ने इंटर्म डिविडेंड एटीन रुपीज़ फाइव फिफ्टी पैसे के डिक्लेयर करे हैं। ये डिविडेंड ऑलरेडी जो लास्ट क्वार्टर में कंपनी ने दिया था उसके बारे में है, कुछ नया डिविडेंड इस समय डिक्लेयर नहीं हुआ। यहाँ अगर इसके वेदांता ग्रुप के साइट पर भी जाएंगे ट्विटर पे, तो यहाँ देखेंगे quarter on quarter basis and an interim dividend of eighteen rupees five fifty paisa से in the quarter reinforce our commitment towards positively impact on the nation and creating value for share holder. और यहाँ देखेंगे ये जो एटीन रुपीज़ के जो डिविडेंड रहे थे इसको थोड़ा समझेंगे और आप ये पाएंगे कि ये लास्ट क्वार्टर का डिविडेंड रहा था, कुछ नए डिविडेंड नहीं दिखे हैं। यहाँ देखें तो चूंकि ऑलरेडी काफ़ी अंडर परफॉर्म है और पिछले लंबे समय से विद इन मैक्सिमम थ्री मंथ के रिटर्न भी देखेंगे तो 0.54% का ही है, यानी नियर इसी प्राइस पे कंसोलिडेट फॉर्म में रहा है। इसके चार्ट को देखिए, एक बड़ी गिरावट रही और इस गिरावट के बाद 0.61% का रिट्रेसमेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है एक बड़ी रैली के लिए, लेकिन जो ब्रेकडाउन रहा है इसी जोन से ब्रेकडाउन रहा है और उसके बाद कंटिन्यूअस कंसोलिडेट फॉर्म में दिख रहा है। इसीलिए ध्यान रखेंगे शॉर्ट टर्म ट्रेडर भी 284 के लेवल को ब्रेकआउट करे तो एक बाइंग जोन बन सकता है। यहाँ पहला टारगेट जो है यहाँ से 320, उसके बाद देखेंगे तो नियर अराउंड 352 और उसके बाद जो है 440 से 500 तक के लेवल्स नेक्स्ट 1.5 ईयर में दिख सकता है। चूँकि एक मेजर रेजिस्टेंस 355.60 के आसपास का होगा, इस जोन को ब्रेकआउट करता है तो 500 भी दिखेंगे। शॉर्ट टर्म ट्रेडर 364 के नीचे के एसएल को स्ट्रिक्टली फॉलो करेंगे। ये एसएल अगर ब्रेकडाउन होता है तो 200 220 तक के लेवल्स भी दिखेंगे और ऊपर के साइड अगर लेवल्स देखें तो 295 को ब्रेकआउट करता है तो एक बड़ी रैली आपको इसके ऊपर दिखेगी। तब तक के लिए अभी भी ट्रेंड पॉजिटिव है। 264 के नीचे के एसएल को लगा करके चाहे तो लॉन्ग किया जा सकता है।